नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। जैसा कि आपको मालूम है कि मैंने ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज आरंभ की है, जिसमें मैं स्टार्टिंग से लेके और एंड तक, मतलब एंड तो astrology का कोई नहीं सो, सोच पाया क्या होगा, बट फिर भी स्टार्टिंग से लेके एडवांस astrology जो होती है उस तक मैं डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस में आपको पढ़ाऊंगा। कुछ पार्ट मेरे हो चुके हैं, कुछ पार्ट आगे चलते रहेंगे। तो जो पीछे वाले पार्ट हैं उनको एक बार जरूर देख लीजिए। वो पार्ट्स देखने से आपको समझने में जरा आसानी रहेगी, क्योंकि वो जो मैं अब पढ़ा रहा हूँ वो पीछे से ही लिंक है बेसिकली। तो जो पार्ट मैं अब पढ़ा रहा हूँ आपको, उस पार्ट से पहले जो भी पार्ट हो आप उसको एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा ताकि समझने में आसानी हो। तो ज्यादा समय वेस्ट ना करते हुए मैं आपको स्क्रीन शेयर करके आज के बारे में पढ़ाता हूँ। जो मैं राशियों के बारे में पढ़ा रहा हूँ पिछले पार्ट से आपको, उसी के विषय में मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। देखिए, पिछली बार मैंने आप लोगों को बताया था कि राशियां क्या होती हैं। राशियां मैंने आपको बताया था कि राशियां तारों का समूह है। बारह, पूरे संपूर्ण ब्रह्मांड को हमने बारह भागों में डिवाइड किया हुआ है। एक भाग राशि का भाग कहलाता है और एक भाग की वैल्यू होती है तीस डिग्री। तो तीस डिग्री इंटू बारह कर हम मल्टीप्लाई करें तो तीन सौ साठ डिग्री होता है, यानी पूरा ब्रह्मांड हमारा बारह राशियों में डिवाइड हो जाता है। तो तीस डिग्री एक राशि की मान होता है, एक राशि की वैल्यू होती है, एक राशि का माप होता है तीस डिग्री। यह हमें ध्यान रखना है। अब ये तीस डिग्री चलने में डिफरेंट ग्रह डिफरेंट डिफरेंट टाइम लेते हैं। सूर्य कुछ टाइम लेता है, चंद्रमा कुछ टाइम लेता है, मंगल कुछ टाइम लेता है। मतलब ये तीस डिग्री पार करने में, जिस समय वो एंटर करते हैं और वो तीस डिग्री पार करने में कितना समय लेते हैं वो डिपेंड करता है उनकी स्पीड के ऊपर। तो सूर्य जो है एक राशि को पार करने के लिए थर्टी डेज लेता है, मतलब सूर्य एक राशि में तीस दिन रहता है। तो जो हमारे मंथ चलते हैं, पौष है, बैसाख है, ये इस तरह के मंथ चलते हैं, ये सब इसी मंथ इसी चीज पे काउंट होते हैं कि सूर्य मेष राशि में है या सूर्य वृष राशि में है या सूर्य मिथुन राशि में है, इस तरीके से काउंट होते हैं। तो सूर्य एक राशि में तीस दिन रहता है, चंद्रमा एक राशि में सवा दो दिन रहता है, two point two five days. मंगल एक राशि में पैंतालीस दिन रहता है, फोर्टी फाइव डेज। मरकरी एक राशि में ट्वेंटी सेवन से थर्टी डेज तक रहता है। जुपिटर एक राशि में तीन सौ साठ दिन रहता है, यानी three sixty days, approximately one year Jupiter एक राशि में रहता है। वीनस वो एक राशि में थर्टी डेज के आसपास रहता है। तो आप थोड़ा समझ सकते हैं कि सूर्य हुआ, बुध हुआ, वीनस हुआ, क्योंकि सूर्य के पास ही है बुध वीनस, तो ये सब तीस दिन के अंदर एक राशि में एक राशि को पार कर लेते हैं। शनि सैटर्न जो है वो एक राशि में ढाई साल का समय लेता है, अराउंड नाइन हंड्रेड डेज।
और राहु केतु एक राशि में डेढ़ साल का समय लेते हैं, 540 डेज। तो ये टाइम आपको मालूम होना चाहिए, क्योंकि इसी के बेस पे आप देख पाएंगे कि राहु की डिग्री कितनी है या बुध, बुध की डिग्री कितनी है, मंगल की डिग्री कितनी है, कितना समय इसको इस राशि में हो चुका है वो डिग्री देखे, और कितना समय इसको भी और चलना है आगे। सपोज कीजिए सूर्य का 30 डिग्री पार करने में 30 दिन लगते हैं और सूर्य आपकी कुंडली के अंदर 15 डिग्री का है, तो आप कह सकते हैं कि सूर्य 15 दिन चल चुका है, 15 दिन के अंदर वो सूर्य आगे 30 डिग्री पार कर लेगा, क्योंकि 15 डिग्री ऑलरेडी वो सूर्य है। तो इस तरीके से इन चीजों के बारे में भी मालूम होना बहुत जरूरी है। आगे चलते हैं। आगे राशियां हमारी 12 के बारे में मैंने आपको पीछे बताया कि राशियां क्या हैं और 12 राशियां होती हैं जो संपूर्ण ब्रह्मांड को हमने 12 भागों में डिवाइड किया है। तो वो 12 राशियां हैं क्या, उनके नाम क्या है और उनके लॉर्ड कौन है, उनके स्वामी कौन है। ये जो राशियां हैं ये डिफरेंट डिफरेंट ग्रहों को दी गई हैं। सूर्य और चंद्रमा ये दो राजा ग्रह कहे जाते हैं। तो सूर्य और चंद्रमा ने मिलकर 12 राशियों को कहा कि भैया ये तेरे ग्रह, ये बुध के अंडर में, ये राशि मंगल के अंडर में, ये राशि चंद्रमा के अंडर में, ये राशि सूर्य के अंडर में और ये राशि किसके दूसरे ग्रह के अंडर में। तो हर ग्रह को उन्होंने राशियां प्रदान प्रदान कर दी। तो इसी प्रकार हर ग्रह की हर राशि जो 12 राशि हैं उनका कोई ना कोई स्वामी है 12 राशियों का। तो वो आपको याद रखने हैं। सूर्य और चंद्र सिर्फ एक राशि के स्वामी हैं। सूर्य के पास भी एक राशि है, चंद्रमा के पास भी एक राशि है। बाकी जो 5 ग्रह हैं आपका, मंगल है, बुध है, बृहस्पति है, शुक्र है, शनि है, सबके पास अपनी दो दो राशि है। तो 5 पे दो दो हुई 10, और सूर्य चंद्रमा पे एक एक हुई 2, तो 10 प्लस 2 12, यानी टोटल मिला के 12 राशियां। पहली राशि जो आती है, ये क्रम आपको याद रखना पड़ेगा, ये आपको सीखना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि क्रम जब भी कभी बात होगी नंबर 1 लिखा होगा किसी कुंडली के अंदर या नंबर 2 लिखा होगा, तो नंबर 1 का मतलब यह है कि ये मेष राशि है। पहली राशि नंबर 1 होती है मेष, उसका स्वामी होता है मंगल। ये ये आपको याद करना पड़ेगा। इसका मतलब कोई बहुत सिंपल तरीका या लॉजिक ऐसा मेरे हिसाब से तो नहीं बनता है, लेकिन आपको याद रखना पड़ेगा, याद हो जाएगा आपको। अपने हिसाब से भी आप लॉजिक डेवलप कर सकते हैं याद करने के लिए, लेकिन ये याद रखना पड़ेगा कि मेष राशि होती है पहले नंबर की राशि और उसका स्वामी मंगल होता है। दूसरे नंबर की राशि वृष होती है, उसका स्वामी वीनस होता है, शुक्र होता है। वृष का स्वामी शुक्र होता है। तीसरे नंबर की राशि मिथुन होती है, उसका स्वामी बुध होता है। चौथे नंबर की राशि कर्क होती है, उसका स्वामी चंद्रमा होता है। पांचवें नंबर की स्वामी सिंह होती है, उसका स्वामी सूर्य होता है।
छठे नंबर की राशि कन्या होती है, उसका स्वामी बुध होता है। सातवें नंबर की राशि तुला होती है, उसका स्वामी शुक्र होता है। आठवें नंबर की राशि वृश्चिक होती है, उसका स्वामी मंगल होता है। नवे नंबर की राशि धनु होती है, उसका स्वामी जुपिटर होता है, यानी गुरु होता है। दसवें नंबर की राशि मकर है, उसका स्वामी शनि है। ग्यारहवें नंबर की राशि कुंभ है, उसका स्वामी भी शनि होता है। उसके लिए इजी है शनि के लिए याद करना कि दस और ग्यारह दोनों दोनों राशियाँ कंटिन्यूअसली उसकी बनाई जाती है। और मीन राशि फिर होती है जो बृहस्पति को असाइन की गई है लास्ट में। तो हर ग्रह को, पाँचों ग्रह को दो दो राशियाँ हैं, लेकिन सूर्य और चंद्रमा को सिर्फ़ एक राशि है। सूर्य को सिंह और चंद्रमा को कर्क राशि, ये दोनों को एक एक राशि दी गई। इस प्रकार ये राशियों का डिवीज़न किया गया है और ये राशि है, और ये राशियों के नंबर आपको याद रखने पड़ेंगे, क्योंकि कुंडली में कहीं छह नंबर लिखा है या कहीं सात नंबर लिखा है तो छह नंबर का मतलब इसके अंदर सिंपली छह नंबर का मतलब आ गया ये कन्या राशि है। सात नंबर का सिंपली मतलब यही होगा कि तुला राशि है। तो कहीं भी कोई नंबर लिखा हो कुंडली के अंदर, कुंडली के अंदर राशियाँ नहीं लिखते कि ये इस, इस भाव में ये राशि है, इस भाव में ये राशि है, वो सिर्फ़ नंबर डाल देते हैं, एक दो तीन चार पाँच छह। तो अगर सात नंबर लिखा है तो आप समझ जाइए कि वहाँ पे तुला राशि। तो ये था हमारा राशियों के बारे में। अब ये राशि यही है बारह जो मैंने बताई है आपको, मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन। इन बारह राशियों को आपको याद करना होगा, ये देख, ये रखना पड़ेगा। इनको दो चार बार आप रिपीट करेंगे तो आपको धीरे धीरे याद होना शुरू हो जाएगा कि ये राशियाँ कौन कौन सी हैं, इनके स्वामी कौन कौन से हैं। इन्हीं राशियों में तीन तरह की राशियाँ होती हैं, शीर्षोदय राशि, पृष्ठोदय राशि, उभयोदय राशि। ये जैसे मैंने आपको बताया है कि राशियाँ कुछ नहीं, राशियाँ तारों का समूह है। मतलब बारह ऐसे भाग कर दिए हैं ब्रह्मांड के, जिनमें बड़े बड़े तारे, तारे क्या बड़े बड़े करोड़ों तारे होंगे उसके अंदर, उन तारों का समूह को एक मान के चला गया है कि भाई एक राशि बनती है। तो ये ब्रह्मांड, क्योंकि ब्रह्मांड को ये तो है नहीं अनंत है, तो 360 डिग्री मान के हम लोगों ने रखा है उसको। तो तीस, तो तीन तरह की राशि होती हैं, शीर्षोदय राशि, पृष्ठोदय राशि, उभयोदय राशि। शीर्षोदय राशि हमने लिखी हुई है कि मिथुन है, सिंह है, कन्या है, तुला है, वृश्चिक है और कुंभ है। ये शीर्षोदय राशि। शीर्षोदय राशि का मतलब क्या है कि अगर हम राशियों को माने कि ये तारों का समूह है, देखिए ये तारे बने हुए हैं, इनका समूह राशियाँ होती है, तो ये शीर्षोदय राशि मतलब ये है कि जब तारे चमकते हैं तो पहले इनके शीर्ष पे से यानी ऊपर से चमकना स्टार्ट करते हैं, फिर ये धीरे धीरे बाकी तारे चमकते हैं। तो शीर्षोदय राशि वो राशियाँ होती हैं जो पहले ऊपर से चमकती हैं।
फिर होती है पृष्ठोदय राशि। पृष्ठोदय राशि क्या होती है कि ये भी तारों का समूह है। ये राशि वो है जो पीछे से स्टार्ट होती है, मतलब अपनी पीछे वाली साइड से स्टार्ट होती है चमकना, और उसके बाद धीरे धीरे बाकी सितारे भी चमकना शुरू कर देते हैं। और उभयोदय राशि जो होती है वो राशियां ऐसी होती हैं जो बीच में से स्टार्ट होती हैं, जिनके अंदर तारे जो बीच वाले तारे हैं पहले वो चमकना स्टार्ट करते हैं और फिर धीरे धीरे बाकी सितारे भी चमकना शुरू कर देते हैं। तो ये बताने का मकसद क्या है, इस बताने का मकसद आपको आगे पढ़ाई में आएगा कि शीर्षोदय राशि का क्या मतलब है और पृष्ठोदय राशि का क्या मतलब है, उभयोदय राशि का क्या मतलब है। कहते हैं कि शीर्षोदय राशि में बैठा हुआ ग्रह अपनी दशा के प्रथम भाग में ही रिजल्ट दे देता है, पृष्ठोदय राशि में सबसे अंत में देता है, उभयोदय राशि में सबसे बीच में देता है। इस तरह की आगे बातें हैं और इसकी तरफ से और भी बातें आपको बताई जाएंगी, लेकिन अभी आप याद रखिए कि राशियों के ये तीन भाग भी हैं, शीर्षोदय राशि, पृष्ठोदय राशि, उभयोदय राशि। बाकी राशियों के भाग आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाएंगे। आशा करता हूं आपको समझ में सब आया होगा। समझना है तो कृपया कमेंट्स कीजिए ताकि आपके कमेंट्स का जवाब दिया जा सके। और ये भी मैं आपको इन्फॉर्म करना चाहता हूं कि हम लोग सात तारीख से क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं। जो लोग भी इच्छुक हो वो फोन पे संपर्क कर सकते हैं, और जो लोग भी कुंडली प्रैक्टिस क्लास करने में इच्छुक हो वो हर संडे क्लास होती है, वो भी फोन पे संपर्क कर सकते हैं दिए गए फोन पे। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण। नमस्कार।